और देखना कब तक ये धर्की और धर्की वाते हैं कर दे दूँगा मुए अपने फोच का आनम किछे दे दूँगा रजोलान मर्द को दे दूँगा लो पहले भी पहले कार लवडाही मजमे का चेहरा उतरने लगा सलवाद सलवाद देजे मुसम्मद वाओ रजोलान बखत्र हो गया किस्ता शाम को हदीथ कही रात को नखल मनकबत आब यारी खुलूस से इतना बहा कि गुले सुगो जब सगुफ़ता हुआ तो सजाद के फूल भी महचने लगे और जब वगत आया है कि सहर हो तो दरीचे फल्यक के खुल से खावर ने सर निकाला और खेमे से पैगंबर अलम लेके निकला और मैदान ए खेवर में दोरी तलाते होने लगें जज़दोर के धूपने सुनहरी फर्ष मिचा दिया और पर अलम लेकर राहत जफर आये मीच में मजमे के खुरे हो गए मतन बे नदीर आशिया न पूछो अलम लेकर राहत को हाथ में यह ताकत औकूत की जगहें थी हमारे अहबाब ने दो जुम्ला कह जिया एक ही जुम्ला सही तो यह एक जुम्ला मैंने पढ़ दिया बस सलवाद मुहमेद लाहत राहत हैट में लेकर पैस मतबन नगाह मुर्सल सारे चेहरों को देख रही नपूछे बयाद वजह पर वो वो हसरत की तहरीरे थी अल्ला जानता है कि सारी तहरी परली मगर देखा तहरी सब है नुक्ता नहीं राहत है अल्ला जानता जानता है जानता नगाह आया शकमतबावाद दी आन अली यवन अभी तालि काँ सब नगाहते हैं अली नहीं कहा है बस जाली तु हो है जिसे नभी धूंड़ा हमारे साकर के ने काफी हमने उसे धूंड़ा है जिसे पहले नभी ने धूंड़ा थूंड़ा सलवाद महमदवाद उसे परगंब धूंड़ा है मुर्शल आदम धूंड़ा लेकिन सब है और वो नहीं जब नहीं तो बुलाया सलमान बूजर आओ जाओ लाओ सलवाद मुक्तफर करना है जुरू सले सलमान बहे बूजर पहुंचे परगंबर के भेजे हुए लो विपो ख़दीलत वो है कि लेने नहीं आते बुलाये जाते हैं बुलाये जाते हैं खुद नहीं आते कि आके देने नहीं बुलाये पाले गए हैं उसी गोद में हुदू जो खुद मेराज में नहीं गया सवारी भेजिए तो आउ मुलादिम खादिम खादीम खास भेजिए तो आउ नहीं भेजिए कि अपने घर सो रहाँ आखिर नाज उट्षाया बेजा बुलाया तूसी के घर तो ये भी पैदा हुआ अरा प्धिर को पर में कियो जाओं बुला ये, खाद्मे काथ बेजिये, तलब की ये आ जाओंगा तूसी से घर तो ये भी पैदा हुआ तूना चाहिए बई हुआ हुआ हुदूर दो गए बुलाने जब दोनों गए बुलाने तो उस वक आए हैं मिराज में एक ही आया था बुलाने अलवाराम अलवारा अलवने के चले हैं तो शान मेरे मौला की स्थी दमीश उना जानता है ज़िए अपीदत है मुझे हक है उनकी मदह करता हूँ चलिए मैं मदह करता हूँ शान देशने के कावब एक तरफ सल्मा और एक तरफ बूजर परदीश में खाजाय कंबर और रादा बसुए पैगंबर बहुक में दावर और जब चले तो क्या मालूम होता था मालूम होता था जोशने सभीर एदर जोशने सभीर एदर जनाब एमीर पीच दाव क्या पर्मा रहे हैं पर्यवा देजिए महम्मद रहा हैं और मुझमा मेरे सालत मुंतजर मेरे सालत पूरी जमात मुन्तजिर काये के मुन्तजिर अब आए वो आए वो आए पदा जानता है नजर वाले क्या क्या चूक रहे होंगे चूक रहे होंगे न जो घुबार उठा वो आए नहीं नहीं वो नहीं वो आए वो आए तक क्यामत वर्पा होगी जब तक नहीं आये? इंतिजाएं और रुदूर इस इंतजार में नबी भी शरीक इस इंतिजार में नबी भी शरीक अकेली जमात अकेले इंतजार करने वाले लोग dif le ? तमाम सहाबा, तमाम फोर, तमाम लशकर, सेव इंतजार कर रहा है, और उनके साथ परगंबर इंतजार करता है, अगर बुरी चीज़ है इंतजार तो क्योंने ही कोई रोकता, क्यों खुडा के रसुलाब भी इंतजार करते हैं, कोई बोल देता मजमेंसे, या रसुल्ला झाझे वाजनु मփतिए थे हैं, फालवार मूहमद्वा भी इंतजार करते रहें, भष् mentorship करते हैं, आकर बर्व वक्त आ गया, के जच कदा मन्चाक हुआ, जर्व बेकरार होके उच्थे के भूत तराभ आया, जच कदा मन्चाक हुआ, गव्लाफे काभा हटा, वदिशा से जिवार काबा शक्ख हुई। दिवार काबा में दर बना सामने जमाल है दर बना। मुझावाद मुझावाद। और जब आए हैं तो नबुवत जिहां खिमामत का सहरा। खुदा के रसुल देख तक देखिए बादा कोती जाएगी। मुझावाद। मुझावाद!! खर नबुपनुदार किया और जब पनों ने swiftly खिंटार किया... तो माट कीईएगा अब थमन्स मिनट और बासें कीमेंड। जब इन्तिशार करेंगें जब इन्तिशार किया... तौते तारीक की आएएने को देखें... नगर नग्तारिक के हाई ना देखो गे तो अमभिया इंतजार करते गुदर गये और और इसा वहां मुंतजिर यहां हम मुंतजिर दो इंतजिर के दीच में इमाम मुंतजर αλλά लुह से आएंगे हम अगर वरुई की यहां से जाएंगे और देखने का मंदर होगा कि गुद्री हुई नभूत बाला है या जिन्दा इमामत बाला है। दोनों मौके हमारे सामने इंशालला। और जो जमाना होगा जो रजहत का जमाना आएगा। जो जमाने में क्या जुलेखा का सबाब पलता होगा। जो मौके दिन की जमानी पलतेगी। सलवार मौक जमानी पलतनी चाहिए कि उनकी क्योंकी का हैं। इंशालल h जब जूहुर परवाएंगे तो सबाब होगा। जो चिहरे की बलाएं ले रहा होगा। और जो कुरबान हो रहा होगा। जवानी इनके कदम छोड़ दे छोड़ दे तो जाए कहा हुदू कहा जाए जन्नेत में जात पुचेगी बगएर इनके कदमों के यहाज़ जवानी ने आलम से घबरा के काउन का कदम पकर लिया फलवार मुहम्म्मदवार एह सबाब लिपता हुआ जमाना पैटेगा मुहम्मद का दीन सब्से घर्प सक होगा कयम आए इसलाम होगा दीन इलाही होगा इदादे पे माबूद होगी कोई और नहीं होगा अल्लाह का वो दोर वो होगा कि जिस दोर को खुदा ही जाने के क्या आजमत होगी हस्रते हैं जिन हस्रतों को हम आप कहां पूरा कर सकते हैं लेकिन जो खुद्समत हैं कि जो कबरों से उठके आएंगे और जो इमामत के जमाल का नजारा करेंगे जिनकी लिली हस्रते दीदार पूरी होगी उनसे पूचिए कि उनके क्या आलम होगे और क्या वो वक्त होगा, क्या बेनजीर मता होगा, ये बिल्लाही स्थे बेनयाम होगी, हंगा किसे पर दो से उत्रेगी, रसूल का गायत हाथ में होगा, खरहरा खुलेगा, हवा चलेगी, मुखालिफ हवा बंद होगी, लुच्छे बारी की नसीम चलने लगेगी, और जो जो तुमाम बाते हो जाएंगी, और वो वक्त होगा, बत यहां से आप देखें, देस मिनट आ गए हैं, देस मिनट में और पड़ोगा, सलवाद महँने जाएगा, और यहां से घौर कीजिए, वो वक्त आएगा, कि शायद यह कम लोगों ने सुना है, मैं ज़रत नहीं करता, और आपसे एक मारे का आराई होगी और बड़ी सख्ष मारे का आराई होगी जिसमारे का आराई में मदद होगी कि Allah कुमत भेजे और मदद भेजे अल्ला की करश नसरत के लिए अब क्या सामान होगा जब काहम आल म Duchम von equilibrium आपके लिए जंग के मौके में इस नुस्रत की जरोट होगी तो हमारा किसरा हमाम खुद्रत हुसाइन को भेजी है और आप enático और काहन आले मुहम्मद की नुस्रत करें गए और इस नुस्रत करने के बाँ फत्ःयाब होंगे और पत्ःयाब होने के बाँ अब वो वक्त आजाएगा जिस वक्त में वो वक्त भी आना चाहिए कि दरज़ शहादत क्या जो मन्जिलस है वह इसे माम ऐली मकाम को भी मिले जब इसे माम ऐली मकाम के लिए ये दरज़ रविया मौकूफ है इसक्त तो हदिशों में है कि आप भी शहीद होंगे अब आप सुचें कौन शहीद करेगा कौन वाँ ना कहिए ये तारीफ सब बता देगी अंदाज शहादत क्या होगा कि आप एक तरफ से गुजरेंगे बाला खाने से कोई एक पत्थर गिराएगा उस पत्थर से जखमी होंगे वो इस जखम जरीया बनेगा आपके इंतिकाल का इस जरीये से खुद्रत मरतब शहादत इस इमाम को भी देगी और जब आप शहीर हो जाएंगे तो अब दफन कौन करेगा वही करवला का मजलूम तो कि इमाम उन्सायन आजाएंगे आपके रज़त होगी मेरे मजलूम इमाम जब आप दफन कर रहे होंगे तो करवला का ख्याल तो आजाएगा कि आज आपको इतना मौका है कि आप आखरी इमाम को खुद दफन करें कबर में उतारें उस वक्त अगर कोई पूछे मौला अली अकबर को भी दफन कर सके मेरे मजलूम अब बास को भी दफन कर सके मौला करवला में तो सारे लाशे परे रहे मेरे आखा तेरा ही कोई दफन करने वाला न था एक मंदर गुदर जाएगा और जब ये मंदर गुदर जाएगा तो हुदूर फिर इमाम हुसाइन से जंग शुरू हो अब ये आलम पाक नहीं हुआ है आपको अधिसों के खबर मैं सुनाय देता हूँ जिन से आपको दर्याब करना हो वो मुझे लिख के दर्याब करना है मैं किताब बगरा का सब उनको हवाला भेज दूए लिए अधा सुने आप इस वक तो जब ऐसा मौका आएगा तो से शुहदा से भी मारका होगा और जब ये मारका होगा तो अब इस मारके में क्या होगा कि इस मारके में जब आपको फिर मदद की जरुवत होगी तो अमीरल मुमिनीन आएं अब आप हुसाइन की मदद को आएं और आके हुसाइन के साथ आपको मदद होगी अलाही और हुसाइन के साथ अम्धिरलमुमिन आकर अब गल्बा हासिल करेंगे मेरा जी चाहता है कि मैं आपको सुना तो चुका मगर ये पूछ लूँ आका अब आए हुसाइन की मदद को और जी दिन हुसाइन के रियाद कर रहे थे कि हल मिन नासर इन्ही अंसर ना कोई है जो मुझ मदलूम की मदद करे तो आका क्या मसलह थी कि उस दिन मदलूम की नुसरत को आपना आए आएंगे सेद शुहता और आएंगे अमिरलमुमिन और इमाम हुसाइन की नुसरत करेंगे और फिर मारका वही जारी रहे जब यह मारका और तूल खेंग जाएगा और बग जाएगा तो रुआतों में कि सेद अकबर जनाब पेगंबर इसलाएंग अब खलाक अलमून को भेजेगा और जब वो आएंगे तो नूर का हर बाहात में लेकर और आ कि अबलीज देखेगा और अब इबलीज भागेगा साथ ही कहेंगे कि अब कहां जाता है अरे अब तो फतर करीब है वो कहेगा आ रहे आगए वो जिनको मैं देख रहा और हमारा पेगंबर उस नेजे से उसको जड़ लगाएगा और वो नेजा उसके पुस पर लगएगा उस दिन इबलीज खत्म होगा और जब खत्म हो जाएगा तो अब यव में वक्त महलूम वही होगा कि जो कुरान ने बताया है और जब वो इबलीज खत्म होगा तो अब सारा आलम दिन मुहम्मदी का पाबंद होगा क्योंके शैतान का फितना खत्म होगा और शैतान के मानने वाले खत्म होंगे और ये किस्ता खत्म होगा और जब हमारा नभी आजाएगा और वाब नदर जरा सुनना दों, तीम मिनट में ज्यादा दिनना, जब आजाएगा हमारा पाइगंबर, तो अब खितना खेपन करके, वैठा है कि मकाम हो, अब जरा मेरी प्रफ देखना,